इसलिए आमंत्रित की गई है कि मध्ध प्रदेश के अंदर पंदरा सालों तक राज करने वाली भारती जन्ता पार्टी की सरकार के मुखिया पोर मुख मंत्री सिवराज सिंग चौहान जो मुझे जानकारी हुई है कि दो नमबर को रिवा नगर निगम कमिशनर का घिराव करने आ रहे हैं तमाम हपतों से ये प्रोग्राम उनका चल रहा है इस संबन्ध में बीजेपी का रेले में बीजेपी के बरिष्ट नेताओं की मीटिंग भी हो चुकी है तो मैं ये सवाल पूश्टा हूँ सिवराज सिंग चौहान जी से कि आप तो स्वयम भृष्टाचार में घिरे हैं आप की जब गवर्मेंट थी तो जुलाई 2017 को आपने एक दिन के अंदर नर्वदा के किनारे साथ करोड पोधे लगाने का एलान किया और उस पोधे लगाने की जो कीमत थी वो 450 करोड रुपया थी जब आप गिनीजबुक में नाम दर्ज कराने के मैटर पर सवाल उठा और मामले की जाच हुई तो वो 2 करोड भी पोधे वहां नहीं पाए गए और आप गिनीजबुक रिकार्ड कायम नहीं कर सके फिर आपके सरकार में ब्यापंग भोटाला हुआ तमाम मर्डर हुए मर्डर के बाद जो बेरोजगार लोग हैं बेरोजगार छात्र हैं जिनको नौकरी पाना चाहिए था वो आज सडक पर घूम रहे हैं और आपके कारकाल में डंपर कांड हुआ डंपर कांड का पांड कांड है आपके इसकीम नंबर छै में रिवा के अंदर कितना बड़ा घोटाला हुआ तीन सो करोड का घोटाला हुआ पांच करोड की नोटिस पूर मंत्री राजन सुखला जी को भेजी गई तो पूरा भाजपा का जिला मंडल तिल मिला उठा पूरे नेता तिल मिल उठे और कमिशनर लीवा को घेरने की तयारी कर वैठे और चाहे जनारदन मिस्र जी रहे हो सांसाज जी या महिला मोर्चा की नेता रही जो भी क्रत नगर नियम के अंदर इन्होंने किया वो दुरभाग पूर्ण है मैं किसी दल की बकालत नहीं कर रहा हूँ व्यापं कि हमारी गवर्मेंट आएगी तो दोसी जेल की सलाकों में होगे लेकिन मेरा आरोफ है कि कांग्रेस भी इसमें जिम्मेदार है उसके लोग भी सामिल है वो बचाने का प्रयास आपस में तय करके कर रहे हैं तो और इसके बाद रीवा नगर निगम की जो महापावर थी जब को इसलिए बाहर भेजा गया कि जब तक उनका कारकाल चलता रहा तो पूरी तरह पूत्री बनकर काम करती रही और इसलिए ट्रेणिंग पर भेजा गया कि जब भ्रष्टाचार के मामले में आप से मेडिया के लोग और जाज एजनसिया सवाल पूछेंगी तो आपको किस त रष्टाचार को दबाने के लिए जये ये मेरा गारोफ है कि के आने पे आपके दोरह कोई विरोथ किया जाएगा और यह सारे खुल Mission करेंगे अभी को ने उनको चेताओं ने दिया है सवाल कोछा है इसमें हम फिरा भी करेंगे विरुथ प्रद्शन किरेंगी